हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का हमारे YouTube channel Dhairya study point पे स्वागत है। आज मैं एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूं, मनु का सप्तांग सिद्धांत। बीए पार्ट फर्स्ट का टॉपिक है, पॉलिटिकल साइंस का सेकंड पेपर है फ्रेंड्स। प्रमुख भारतीय राजनीतिक विचारक सेकंड बुक आपकी चलती है, उसका एक महत्वपूर्ण टॉपिक है। और फ्रेंड्स, मैंने जो ये नोट्स बनाए हैं वो ऑथेंटिक हैं, सीरीज में से देखकर नहीं बनाया है और मैं उसका प्रूफ भी आपको देना चाहूँगा। ये जो आपके सामने बुक दिख रही है ये आपकी ऑथेंटिक बुक है, प्रमुख भारतीय राजनीतिक विचारक सेकंड पेपर है। इसमें मैंने नोट्स बनाए बड़ी मेहनत से और ट्रिकों के आधार पर मैं समझाने का प्रयास कर रहा हूँ। समय समय पर मैं ट्रिक भी यूज लूँगा, तो वीडियो के अंत तक बने रहें। स्टार्ट करते हैं वीडियो को। मनु अपने ग्रंथ मनुस्मृति में, यानी मनु ने अपने नाम पर ही मनुस्मृति लिखी और उसमें अपने जो विचार थे वो उसी में दिए हैं। तो आप जितने भी आप इसके सिद्धांत पढ़ोगे मनु के, वो सारे किस में दे रखे हैं, मनुस्मृति में। तो यहाँ से छोटा क्वेश्चन भी उठ सकता है कि मनुस्मृति की रचना किसने की, तो आप बता दोगे मनु ने, ठीक है। तो मनु ने अपने ग्रंथ मनुस्मृति में राज्य को सात, यानी राज्य के सात प्रकृतियों या अंगों, ठीक है, आप अंगी भी बोल सकते हो, प्रकृति भी बोल सकते हो। इसको यहाँ देखो सप्तांग यानी सप्त प्लस अंग। सप्त को संस्कृत में क्या कहते हैं, सप्त बोलते हैं इसको, सात, और अंग का मतलब अंग, ठीक है। तो यहाँ पर आप प्रकृति बोल दो या अंग बोल दो, एक ही बात है, की चर्चा की है, ठीक है। ये बात ध्यान रखना कि मनु ने मनुस्मृति में राज्य के सात अंगों की चर्चा की है, ठीक है। उन्होंने राज्य के अंगों के लिए प्रकृति शब्द का प्रयोग किया है, यानी इस प्रकृति शब्द का यूज उन्होंने किया है, मैंने पहले बता दिया है। यानी उन्होंने अंगों के लिए प्रकृति शब्द का यूज लिया है, राज्य के जो अंग हैं उनके लिए उन्होंने प्रकृति शब्द का यूज लिया है। आगे बढ़ते हैं। मनु के राज्य के सात अंग हैं, यानी उन्होंने सात अंगों में बांट दिया राज्य को। सबसे पहला है स्वामी, राजा, जिसे अपन बोलते हैं ना स्वामी, जैसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं, ये प्राचीन काल में होते, इतिहास में पढ़ते हो तो क्या कहलाते हैं, राजा। अपन इनको राजा भी बोल सकते हैं, अपन इनको स्वामी बोल सकते हैं, क्योंकि पूरे देश को संभाल रहे हैं, तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अपन राजा भी बोल सकते हैं। अब इसकी सहायता के लिए मंत्री होते थे। इसको मैं ट्रिक के आधार पर समझाऊंगा सभी को, ताकि आपको ये सातों के सातों नाम याद रखे, क्योंकि कभी कभी फ्रेंड्स 2 नंबर का क्वेश्चन पूछ लेता है। कैसे आएगा क्वेश्चन कि मनु ने manu ke saptang siddhant के 7 अंगों का वर्णन कीजिए, तो आपको ये 7 लिखने होंगे। ठीक है, तो इस स्वामी यानी राजा की सहायता के लिए मंत्री होते थे। आज भी देखो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं, हमने उनको राजा मान लिया है, और उसकी सहायता के लिए कैबिनेट होती थी, कैबिनेट मंत्री होते थे, यानी मंत्री उसकी सहायता करते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की, अकेला काम नहीं करता है, ध्यान में रखना। ठीक है, तीसरा है पुर। तीसरा अंग क्या है? पुर। पुर का मतलब क्या होता है? किला। प्राचीन काल में आप देखते होंगे, अभी भी आपने देखा होगा जयपुर का नाहरगढ़ का किला और बहुत सारे किले आपको देखने को मिलेंगे जहाँ पर राजा निवास करता था, जिसे पुर कहा गया है। इसके बाद में राज्य। अब यहाँ पर आप भ्रमित हो जाओगे कि अपन है ना जो राज्य के अंग पढ़ रहे हैं और उसमें राज्य भी आ गया। हाँ फ्रेंड्स, ये जो मनु था उन्होंने राज्य के अंग 7 अंगों में राज्य को भी शामिल किया है। ठीक है फ्रेंड्स, इसके बाद में पांचवा कोष यानी धन, इसका दूसरा नाम क्या है? धन। ठीक है, छठा है दंड। दंड को क्या बोल सकते हो आप? सेना, सेना या दंड। ठीक है, दंड यहाँ पर देखो ट्रिक के आधार पर याद रख लेना, सेना अपराधी को क्या देती है? दंड, तो दंड या सेना। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर देखो सातवां क्या है? मित्र। ठीक है, अब इन सातों को अपन है ना जो ट्रिक के आधार पर याद करेंगे, फिर इनका वर्णन करेंगे इजी तरीके से। तो यहाँ पर देखो पूरे के पूरे 7 हैं। देखो एक राजा है जिसको अपन स्वामी बोलते हैं, इसकी सहायता के लिए कौन होगा? मंत्री होगा। क्योंकि आपने प्राचीन काल में यदि इतिहास पढ़ा हो तो राजा की सहायता के लिए मंत्री होते थे। कोई नाटक देखा हो टीवी में तो जैसे अकबर आप देखते हो तो अकबर का सबसे प्रिय मंत्री कौन था? बीरबल। ठीक है, तो इसकी सहायता के लिए मंत्री होते थे। ठीक है, अब ये दोनों है ना जो कहाँ निवास करेंगे, आप ये पता लगाओ कि आप राजा और मंत्री को कहाँ निवास कराओगे। वो तो एक किले में ही तो निवास करेगा, क्योंकि राजा जहाँ पर निवास करेगा वहाँ उसी किले में मंत्री भी निवास करेगा। तो तीसरा भी याद हो गया, पुर यानी किला, यानी राजा, राजा की सहायता के लिए मंत्री होते थे। ये दोनों कहाँ निवास करते हैं? किले में निवास करते हैं। तो 3 तो अपन ऐसे याद कर लेंगे। फिर ये जो वाक्य दे रखा है राजकोष दमी, यानी राजकोष है ना जो दम करता है, यानी राजकोष का मतलब जो धन होता है ना वो आदमी को भ्रष्ट करता है। ये मैंने बनाया है फ्रेंड्स, ये मत लिख कर आ जाना।
आपको याद करने के लिए बता रहा हूँ, ठीक है। तो राज का मतलब क्या होगा? राज्य, ठीक है। ये जय है ना जो आधा हो जाएगा यानी राज्य हो जाएगा, चौथा बन गया राज्य। कोष, कोष का कोष ऐसे कैसे आ जाएगा? दम का द का मतलब आप एक और अंग निकालेंगे दंड, जिसे सेना कहते हैं, और लास्ट में मी बचा, इसका मतलब है मित्र। तो इस प्रकार आपने देखा कि हमने 7 अंग ध्यान में रख लिए हैं, इनको ट्रिकों के आधार पर समझ लिया है। अब इनका है ना जो अपन फ्रेंड्स वर्णन करेंगे कि आखिरकार में ये होते क्या हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो इनका वर्णन कर लेते हैं, बिल्कुल इजी तरीके से समझ समझ कर करना है, अपन को रटना नहीं है। मनु के राज्य के 7 प्रकृतियों यानी अंगों का वर्णन निम्नलिखित किया जा सकता है। आप ऐसे लिख कर आओगे, क्योंकि यदि कोई भी बिंदु लिख रहे हो आप तो ऐसे लिखना जरूरी है कि अपन निम्नलिखित तरीके से अपन इनका वर्णन कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स अब अपन इनका विस्तार से वर्णन करने वाले हैं, एक एक का हमने शॉर्ट में जान लिया है। पहला है स्वामी यानी राजा। मनु ने राजा को राज्य का स्वामी कहकर पुकारा है, यानी राज्य का, यानी राजा को क्या कहकर पुकारा है? राज्य का स्वामी। जैसे हमारा स्वामी कौन है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, क्योंकि पूरे देश को संभाल रहे हैं। उसी प्रकार राजा पूरे राज्य को संभालता है, इसीलिए उसको स्वामी कहकर पुकारा गया है। यहाँ तक क्लियर हो गई बात। इनके अनुसार राजा में अब है ना जो मनु ये बताएगा कि राजा में कौन कौन से गुण होने चाहिए। आप भाई राजा बना रहे हो किसी को, आप जनता हो, आप किसी को राजा बना रहे हो तो उसमें कुछ तो गुण होने चाहिए ना। आप इतनी बड़ी सत्ता किसी व्यक्ति के हाथ में सौंप रहे हो तो आप बहुत बड़ा कार्य कर रहे हो, और यदि गलत व्यक्ति के हाथों में सत्ता सौंप रहे हो तो आपका विनाश निश्चित है, देश में गरीबी हो सकती है। इसीलिए राजा के अंदर गुण होना चाहिए। प्राचीन काल के समय की बात चल रही है कि राजा के अंदर क्या क्या गुण होने चाहिए। तो पहला गुण वो बताते हैं कि नैतिक गुण, सदाचार, दयालु, कल्याण। यानी फ्रेंड्स राजा के अंदर एक महत्वपूर्ण गुण है ये, भाई जनता का कल्याण करे, दयालुपन होना चाहिए, मार काट में विश्वास नहीं करे, कल्याण करे, जनता का भला करे। अरे भाई एक राजा को जनता चुन रही है तो क्यों चुन रही है? ताकि उसकी गरीबी को मिटा सके। आपने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यानी राजा की राजा, हमारा तो राजा कौन है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, ठीक है।
अब वो उनको अपन ने क्यों चुना है? क्योंकि वो हमारा कल्याण कर सके, हमारे देश की गरीबी मिटा सके। ठीक है फ्रेंड्स, तो राजा के अंदर नैतिक गुण इम्पोर्टेंट है, ये गुण होगा तो जनता का कल्याण होगा। दूसरा, प्रशासन चलाने की क्षमता, उसके अंदर इतनी पावर हो सके। प्राचीन काल में युद्ध लड़े जाते थे, उस समय की बात हो रही है, उस समय के राज्य की कल्पना की जा रही है कि प्रशासन चलाने की क्षमता एक राजा के अंदर होनी चाहिए, ताकि वो कोई भी आक्रमण होता है, कोई भी राजा दूसरा राज्य उस पर आक्रमण करता है तो उसके झेलने की क्षमता होनी चाहिए, जनता को बचा सके वो क्षमता होनी चाहिए उसके अंदर। ऐसा नहीं कि वो देश को, अपने राज्य को पूरे को बर्बाद करा दे। जैसे धनानंद हुआ था, मगध साम्राज्य का एक प्रमुख राजा हुआ है, नंद वंश का राजा धनानंद। वो इतना क्रूर था फ्रेंड्स कि उसने अंतिम संस्कार की लकड़ियों पर कर लगा दिया। आप पढ़ोगे इतिहास, आपको आपने ले रखा है तो वहाँ पर देखोगे कि इतना क्रूर राजा इतिहास में कभी नहीं हुआ। ऐसा राजा हमें नहीं चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, तो प्रशासन चलाने की क्षमता होनी चाहिए। तीसरा फ्रेंड्स, दायित्वों के प्रति निष्ठा, यानी दायित्वों के प्रति उसका निष्ठा होनी चाहिए। उसके दायित्व क्या है? एक राजा का दायित्व आप क्या मानते हो? उसका दायित्व होता है कि वो जनता का कल्याण करे, जनता को परेशान न करे। ऐसा उस यानी राजा दायित्वों के प्रति निष्ठा होनी चाहिए, इन कार्यों के प्रति उसकी निष्ठा होनी चाहिए। ये तीनों गुण यदि उसके अंदर है तो वो राजा बहुत ही अच्छा होगा आपके राज्य के लिए। ठीक है, मनु ये बता रहे हैं। इस निष्कर्ष, इस प्रकार का राजा राज्य के लिए अति आवश्यक है। यानी यदि आपके राजा में ये सभी विशेषताएं विद्यमान है तो मान लीजिए आप बहुत भाग्यशाली हो, आपके राज्य का कल्याण होने वाला है। ठीक है फ्रेंड्स, इसके बाद में देखो मंत्री। मनु का मानना है कि राज्य का प्रशासन मंत्री के बिना चलाया ही नहीं जा सकता। यानी मनु ये कह रहा है कि राजा के पास में चाहे शक्तियाँ, बहुत सारी पावर राजा के पास में होती है, सारी शक्तियाँ राजा के पास में होती हैं। मनु ये कह रहा है कि राजा है ना जो मंत्रियों के बिना कुछ भी नहीं है, वो है ना जो प्रशासन मंत्रियों के बिना नहीं चला सकता। आगे देखो, मनु का मानना है कि राजा राज्य का कार्य अकेले सही तरीके से नहीं कर सकता। यानी वो मंत्री को इम्पोर्टेंट क्यों मान रहा है? क्योंकि एक राजा है ना जो राज्य के अकेला रहकर कार्य नहीं कर सकता, सही नहीं चला सकता, इसलिए राजा को राज्य का कार्य करते समय मंत्री का सहयोग अर्थात राय लेना चाहिए। यानी जब भी राजा कोई कार्य करे तो मंत्रियों की सलाह ले, क्यों? क्योंकि एक व्यक्ति कभी भी भाड़ नहीं फोड़ सकता, यानी एक चना कभी भी भाड़ नहीं फोड़ सकता। वही बात यहाँ पर लागू हो रही है कि एक राजा ही क्या सही निर्णय ले सकता है क्या? अरे भाई, आप एक अकेले हो और कोई निर्णय ले रहे हो, यदि आप 2-3 को और मिलाकर निर्णय लें तो आपका निर्णय बिल्कुल ही सही हो सकता है और वो विकट परिस्थिति में आपका साथ भी देगा। तो यहाँ पर देखो, मनु राज्य की समस्त शक्तियों का स्वामी है, लेकिन उसको मंत्रियों की सहायता से ही प्रयोग करे। यानी राजा के पास में समस्त शक्तियाँ होती है राज्य की, और उनका प्रयोग मंत्रियों की सहायता से ही करे। फ्रेंड्स, वर्तमान में ये चीज़ नहीं लागू होती कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी अकेले फैसले लेते हैं क्या? उनके कैबिनेट मंत्री परिषद है, उसमें जो मंत्री होते हैं उनकी सहायता से लेते हैं, ऐसे थोड़ी निर्णय ले लेगा। तो वो पहले की बात आज के वर्तमान में भी लागू हो रही है यहाँ पर। ठीक है फ्रेंड्स, क्लियर हो गया। टोटल ये बात है कि एक राजा होता है, उसके पास में शक्तियाँ होती हैं और उन शक्तियों का प्रयोग वो खुद न कर ले, अपने विचार से न कर ले, मंत्रियों की भी परामर्श ले, मंत्रियों की भी सहायता ले। तो मंत्री को इम्पोर्टेंट स्थान देने का प्रयास किया है मनु ने। आगे देखते हैं फ्रेंड्स, अगला अंग देखते हैं। बिल्कुल ही इजी तरीके से समझ में आ रहा होगा। यदि आपको वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लग रहा है तो आप हमारी वीडियो को लाइक करना ना भूलें। ठीक है फ्रेंड्स, आगे चलते हैं। तीसरा है पुर यानी किला। इसका अर्थ क्या बताया? पुर का अर्थ यानी किले का अर्थ राज्य की राजधानी, यानी जो किला होता है, जो पुर होता है, वो राज्य की राजधानी होती है, जो सुरक्षित स्थान पर बसी होती है। आप देखोगे किसी भी राज्य की राजधानी है वो सुरक्षित स्थान पर बसी होती है। प्राचीन काल में आप देखोगे कि किसी भी राज्य की राजधानी होती है वो ऐसे स्थान पर बसी होती है, या तो वो राज्य के बीच में बसी होगी ताकि कोई अन्य राजा उस पर आक्रमण नहीं कर सके। यदि राजधानी पर अधिकार हो गया किसी राजा का तो मान लीजिए पूरे राज्य पर अधिकार हो गया। इसीलिए ये जो राजधानी होती थी, ये जो किला होता था, वो ऐसे स्थान पर बसा होता था जहाँ पर सुरक्षित रहे, क्योंकि इस राजधानी में राजा भी निवास करता था, राजा पर खतरा होगा फिर। ठीक है, इसके बाद में मनु कहता है कि पुर के अंदर एक सुरक्षित दुर्ग होना चाहिए। अब मनु ये बोल रहा है कि आपकी जो राजधानी है, जो आपका किला है, उसके अंदर एक दुर्ग होना चाहिए।
ताकि विकट परिस्थितियों में राजा उसमें छुप सके और बाहर निकल सके। क्योंकि फ्रेंड्स आप देखते होंगे कि दुर्ग जो है ना, उसमें ऐसे स्थान भी होते हैं जहाँ से विकट परिस्थितियों में निकल कर बाहर भागा जा सकता है। ठीक है फ्रेंड, तो ये जो पूरा का पूरी राजधानी है यानी पुर है, उसके अंदर जो है ना दुर्ग की बात कर रहा है मनु कि उसके अंदर दुर्ग भी होना चाहिए, और श्रेणियाँ भी बताता है दुर्ग की। मनु ने दुर्ग की श्रेणियाँ भी बताई हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पर देखो धनवन दुर्ग, ठीक है, मही दुर्ग, जल दुर्ग, वृक्ष दुर्ग, मनुष्य दुर्ग और गिरि दुर्ग। ठीक है, तो ये 6 प्रकार के दुर्ग बताता है। बढ़िया तरीके से मैंने लिखकर आपको बता दिया। धनवन दुर्ग, मही दुर्ग, जल दुर्ग, वृक्ष दुर्ग, मनुष्य दुर्ग और गिरि दुर्ग। तो फ्रेंड्स बिल्कुल ये आपको सही समझ में आ रहा होगा। आगे चलते हैं, चौथा अंग उन्होंने बताया है राज्य। ठीक है फ्रेंड्स, राज्य, मनु ने राज्य शब्द का प्रयोग जनपद के लिए किया है। ठीक है फ्रेंड्स, यानी ये जो राज्य है ना, राज्य शब्द का प्रयोग क्यों किया है, जनपद के लिए किया है। मनु ने राज्य में, राज्य की सीमा में आने वाले भूमि तथा उस पर निवास करने वाले जनता को सम्मिलित किया है। यानी राज्य की सीमा में आने वाले, कोई भी राज्य होता है उसकी सीमा में जो भूमि आ रही है, दो शब्द इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, भूमि और जनता। यानी राज्य की सीमा है उसके अंदर जो भूमि आ रही है और जो जनता आ रही है, यानी भूमि पर जनता निवास करेगी। अरे भूमि पर ही तो जनता निवास करती है, तो भूमि तथा उस पर निवास करने वाली जनता को सम्मिलित किया जाता है। यानी मनु है ना जो इस राज्य में किस किस को सम्मिलित करता है, सीमा में आने वाली भूमि और उस पर निवास करने वाले जनता को सम्मिलित करता है। जैसे ये पूरा का पूरा राज्य है, इसके अंदर भूमि है और उस भूमि पर जनता निवास कर रही है, तो ये सब है। ठीक है फ्रेंड्स, क्लियर ही समझ में आ रहा होगा आपको। इसके बाद में आगे चलते हैं, पांचवा है कोष। कोष का मतलब धन। ठीक है, मनु ने राजा के पास एकत्रित धन को कोष कहा है। यानी राजा के पास में एकत्रित धन को कोष कहा है। आपको पता है फ्रेंड्स कि राजा के पास में धन होता है वो, और वो एकत्रित ही तो होता है, एक कमरे में होता है बहुत सारा धन जिसको कोष कहते हैं। ठीक है, कोष यानी धन। आप संस्कृत में पढ़ते हो कि कोष का मतलब क्या होता है, धन। ठीक है, राजा के पास अधिक मात्रा में धन होना, अधिक मात्रा में, अधिक मात्रा में धन होना आवश्यक है ताकि वह जनता का कल्याण कर सके। फ्रेंड्स, इम्पोर्टेंट बात है कि राजा के पास में अधिक से अधिक धन क्यों होना चाहिए? ताकि वो जनता का कल्याण कर सके, जनता के लिए बहुत सारे कार्य कर सके, कर कम कर सके और अपने राज्य की सीमा को सुदृढ़ कर सके, क्योंकि पैसों के बिना कुछ भी नहीं होता है। ठीक है फ्रेंड्स, इसके बाद में छठा देखते हैं अपन, दंड यानी सेना। किसी भी राजा के लिए, किसी भी राज्य के लिए जो सेना होती है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट होती है फ्रेंड्स। यदि सेना ही कमज़ोर है, सीमा पर सेना ही कमज़ोर है, तो वो राज्य ज़्यादा समय तक टिक नहीं सकता, क्योंकि उस पर कोई अधिकार कर लेगा। तो यहाँ पर देखना, दंड यानी सेना, सेना क्या देती है? दंड। ठीक है, मनु ने सेना यानी दंड को राज्य की सुरक्षा के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण माना है। मैंने पहले ही बता दिया है कि राज्य की सुरक्षा करनी है तो आपको सेना रखनी पड़ेगी। और आप इतिहास में ढूंढ लेना कि कोई राजा ऐसा हुआ है जिसके पास में सेना नहीं हो, सबके पास में सेना होती है। और राजा का प्रभुत्व तभी होगा जब सेना उसके पास में एक मजबूत सेना है। ठीक है, सेना के अनेक अंगों की चर्चा की है, यानी सेना के कौन कौन से अंग होते हैं उनकी चर्चा की है, क्योंकि सेना कई प्रकार की होती है फ्रेंड्स। यहाँ पर देखो अस्थि सेना, अस्थि का मतलब क्या होता है? हाथी, आपका बड़ा सा हाथी। ठीक है, इसका मतलब क्या होता है? हाथी, हाथी। ठीक है, इसका मतलब हाथी होता है, यानी हाथियों की सेना, उसमें बहुत सारे हाथी होते हैं और हाथियों पे बैठकर जो आक्रमण होता है, आक्रमणकारियों को, हाथी आप जानते हो कि ऊंचा होता है, यानी उसकी जो ऊंचाई है ना बहुत ज़्यादा होती है, और वहाँ पर बैठकर जो अपन का जो शत्रु होता है उस पर आक्रमण किया जाता है। लेकिन फ्रेंड्स इसकी हानि भी है कि यदि हाथी के सूंड में आक्रमणकारी ने तीर छोड़ दिया है तो वो अपनी ही सेना को कुचल देता है। ठीक है, तो ये थोड़ा प्लस पॉइंट हो, वो माइनस पॉइंट हो जाता है। एक रथ सेना होती है जिसमें आप देखते हो महाभारत आपने कभी देखी हो तो जो कौरव पांडु ये जो है ना वो रथ पर बैठकर ही तो युद्ध लड़ रहे थे ना तीरों से। तो रथ सेना होती है जिसमें रथ हो, यानी रथ में जो घोड़े होते हैं ना वो जुड़े हुए होते हैं, तो ऐसी सेना। अश्व सेना यानी अश्व का मतलब क्या होता है? घोड़ा। इसका मतलब क्या होता है फ्रेंड्स? घोड़ा।
जिसमें घोड़ों की संख्या ज़्यादा हो और घोड़ों पर बैठकर राजा आए, यानी सेना घोड़ों पर बैठकर आए और आक्रमण करे किसी अन्य पर, ठीक है। इसके बाद जल सेना, यानी जल सेना का मतलब जल में लड़ने वाली सेना, ठीक है। पदाती सेना, पदाती का सेना का मतलब क्या होता है? पैदल। आपने कई फिल्म देखी होंगी, उसमें है ना जो सेना पैदल चलती है उनके पास में पैदल सेना, यानी उनके पास में कोई बैठने का साधन नहीं होता है, न तो उनके पास में घोड़े होते हैं, तो ऐसी सेना तो सबसे आगे आगे पदाती सेना ही होती है जो सबसे पहले आक्रमण का सामना करती है। इसके बाद मनु राजा को परामर्श देता है कि वह सेना के अंगों को सुदृढ़ बनाने का प्रयास करे। पहले तो उसने बता दिया कि राज्य के लिए सेना इम्पोर्टेंट होती है, उसके बाद में सेना के अंग बता दिए, सेना के प्रकार बता दिए। अब वो निष्कर्ष निकाल रहा है कि मनु राजा को परामर्श देता है, अरे भाई राजा तू है ना जो सेना के जो अंग है ना प्रकार ये सारे के सारे, उनको सुदृढ़ कर ले, यानी सुदृढ़ करने का प्रयास करता रहे, क्योंकि राज्य की सुरक्षा यदि आपको रक्षा करनी है तो आपकी सेना मजबूत होनी चाहिए। यदि आपकी सेना ही मजबूत नहीं है, जैसे वर्तमान में आप देखोगे कि हमारी इंडियन आर्मी, जिनके प्रति हमें सम्मान है, गर्व है कि वो जो सीमाएं हैं उन पर हमेशा तैनात होती है, पाकिस्तान की सीमा पर, बॉर्डर पर। तो यदि अपन की सेना ही मजबूत नहीं रहे तो क्या अपन भारत की रक्षा कर पाएंगे? नहीं। तो सेना एक इम्पोर्टेंट है। तो बढ़िया तरीके से समझ में आ रहा होगा। लास्ट देखते हैं, फिर हमारा ये जो क्वेश्चन है, ये जो टॉपिक है वो ख़त्म हो जाएगा। यानी क्वेश्चन ही है एक प्रकार से, मनु ने बहुत सारी चीज़ें बताई है, तो एक सिद्धांत ही है बस, ठीक है। वापस उसी पर लेके आ गया मैं तो आपको, सॉरी, लास्ट बचा है, हाँ ये आ गया आपका मित्र, यानी मनु मित्र को राज्य के लिए आवश्यक मानता है। मित्र का मतलब क्या होता है? पड़ोसी राज्य जिसको मित्र बनाना, ठीक है, यहाँ पर मित्र उसके लिए यूज लिया गया, ठीक है। और दो तथ्यों पर जोर देता है, यानी मित्रता पर दो तथ्य देता है, दो बातें बताता है मनु कि पहली, कोई भी राज्य अपने आसपास के राज्यों को मित्र बनाए बिना नहीं रह सकता, आपको राज्य को मित्र बनाना ही पड़ता है। यानी इस तथ्य के माध्यम से मनु ये बोल रहा है कि कोई भी राज्य होता है ना, उसके आसपास आप देखते हो बहुत सारे राज्य होंगे, उसको है ना जो मित्र बनाना ही पड़ेगा, कोई भी बना मित्र बनाए हुए नहीं रह सकता, यानी कोई भी बना मित्र बनाए हुए नहीं रह सकता।
क्यों नहीं रह सकता फ्रेंड्स? मान लीजिए ये ए राज्य है, इसके पास में बहुत सारे अन्य राज्य हैं जो इसकी सीमा में नहीं आते लेकिन इसके पड़ोसी राष्ट्र हैं। तो ये राज्य यदि इनको नहीं बनाएगा तो एक दिन ये सारे संगठित होकर इस पर आक्रमण कर देंगे। तो इनमें से मान लीजिए ये 3 को भी मित्र बनाकर रखता नहीं, 4 को भी मान लीजिए, तो यदि ये आक्रमण करते हैं तो ये मित्र हैं इसके, तो ये है ना जो सेना अपनी इस राज्य को देंगे ताकि इनकी रक्षा कर सके, ये जो राज्य हैं इनकी रक्षा कर सके। इसीलिए मनु ये बोल रहा है कि कोई भी राज्य होता है वो अन्य जो अपने पड़ोसी राष्ट्र है उनको मित्र बनाए हुए नहीं रह सकता। यदि वो मित्र नहीं बनाता है तो उसको नुकसान उठाना पड़ेगा, ठीक है। दूसरा, राज्य को अपने हितों के लिए अपने पड़ोसी राज्यों से मैत्रीपूर्ण भाव या संबंध रखने पड़ेंगे। यानी मनु ये बोल रहा है कि कोई भी राज्य होता है उसको अपने पड़ोसी राष्ट्रों को मित्र क्यों बनाना चाहिए? अपने हितों के लिए। हित ये है कि यदि मान लीजिए यहाँ से यहाँ कोई राज्य है और वो इस पर आक्रमण कर रहा है तो सबसे पहले रक्षा कौन करेंगे? ये राज्य करेंगे। इनको यदि मार देता है यानी इनको हरा देता है वो राज्य तो फिर इस पर आएगा, लेकिन ये भी इनको सेना देगा कि भाई तू मेरी भी सेना ले जा, क्योंकि तेरी रक्षा होगी तो मेरी रक्षा होगी। इसीलिए बहुत सारे हित होते हैं, उस हित के लिए आपको मित्र बनाना होगा अपने पड़ोसी राज्य को, ठीक है। आप देखते होंगे क्लास में आपको मित्र बनाना होगा, यानी आपकी कक्षा में यदि आप मित्र नहीं बनाओगे, जैसे आप BA first year कर रहे हो, आप जो ही क्लास में जाते हो तो आपको मित्र बनाना पड़ेगा, क्योंकि बहुत सारी फाइलें आपको लेनी होती है, ज्योग्राफी की फाइलें, और बहुत सारे काम होते हैं कॉलेज के, तो आप फ़ोन करके चले जा सकते हो। इसलिए मित्र बनाना अति आवश्यक है। यहाँ पर मनु ने है ना जो राज्य पर बात कर ली है बस, और क्या है। तो फ्रेंड्स हमारा जो ये सिद्धांत है वो क्लियर होता है। आशा करता हूँ आपको वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा होगा। आशा करता हूँ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा, बेल आइकन को दबा लिया होगा। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you.